To all the guys and girls जो कि NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कभी तो बैठे बैठे ख्याल आता होगा कि Doctor बनने के बाद में हमारी जिंदगी कैसी होगी, क्या हमारा जो ये प्रोफेशन है वो बाकी अदर प्रोफेशंस जैसा ही होगा। एक Doctor अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा चीज जो अर्न करता है वो है respect. Then comes the thrill, thrill to save people, and then comes money. But फिर भी एक Doctor से आप बात करोगे और पूछोगे कि उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी लग्जरी उसने क्या हासिल करी है, तो वो कहेगा fulfilment, fulfilment to save people, to help people. एक Doctor ना केवल 24/7 अपने पेशेंट्स के लिए अवेलेबल रहता है, बल्कि वो इस चीज को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी लग्जरी भी कंसीडर करता है। इस मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में जो कुछ आप इमेजिन कर सकते हो सब कुछ अचीव करने के अंदर मदद करता है मेडिकल प्रोफेशन एक Doctor को। बट फिर भी एक Doctor से अगर पूछा जाए कि उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा अचीवमेंट क्या है, उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी लग्जरी जो उसने हासिल करी है वो क्या है, तो आपको यही कहेगा कि मेरे पास में हर पल लोगों की जान बचाने का, लोगों की हेल्प करने का मौका रहता है और यही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी लग्जरी है। कहते हैं कि इस धरती के ऊपर भगवान नहीं है, हमें भी नहीं पता कि भगवान कहाँ है, कैसे है, लेकिन यार तुम्हारे और मेरे जैसे आम इंसानों के लिए इस धरती पर जो भगवान के रूप में प्रेजेंट है वो है हमारे डॉक्टर्स। और ऐसा ही एक Doctor बनने का सपना देखा है आप लोगों ने। सपना और आपकी जो मंजिल है उस तक पहुंचने की राहें जो है वो कठिन जरूर है, लेकिन यार वो मंजिल अपने आप में बहुत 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 ज्यादा ब्यूटीफुल है। एक गॉडली फीलिंग रहती है यार आपके जहन के अंदर जब आप एक Doctor बन जाते हो, और इसी फीलिंग को आपको महसूस करना है, इसी फीलिंग के लिए आपको हार्ड वर्क करते रहना है। तो मेरी विशेष हमेशा आपके साथ में रहेगी। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अपने सपनों को पूरा करें। So just keep working hard.